नॉर्थ फेसिंग फ्लैट अच्छा माना जाता है, श्रेष्ठ माना जाता है, शुभ माना जाता है, लेकिन इसमें भी तो Main Gate होता ही होता है। अब वो main gate north facing flat में या प्लॉट में जिसमें कि आप भवन का निर्माण करवाने जा रहे हैं या भवन का निर्माण हो रहा है, कहाँ होना चाहिए? क्या पूरा का पूरा नॉर्थ साइड वह मान्य है या इसमें भी कोई हमें अशुभता प्राप्त हो सकती है? तो मैं आपको इसकी जानकारी दूं कि नॉर्थ फेसिंग फ्लैट या प्लॉट पर आप मुख्य द्वार, Main Gate कहाँ रखें, उसके पहले आपसे चाहूँगा कि आपने यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें और यदि आपका कोई कमेंट हो तो अवश्य लिखें। नॉर्थ फेसिंग प्लॉट या फ्लैट आपके पास में है तो ऐसी स्थिति में उसका Main Gate, मेन एंट्री कहाँ रखनी अति शुभ रहती है। आप यह मानकर चलते हैं कि बहुत भाग्य से ही नॉर्थ फेसिंग फ्लैट या प्लॉट मिलता है। आप Main Gate कहाँ रखें, इसके लिए यही टेक्निक या सूत्र मैं आपको देना चाहूँगा कि आप नॉर्थ साइड जो पूरब से पश्चिम की तरफ लेंथ निकल रही है, आप उसका पूरा मेजरमेंट ले, फुट में ले, गज में ले, जैसी भी स्थिति है, और उसमें तीन भाग करके तीन टुकड़े उस लेंथ के कर ले। जैसे कि यदि मान लो पूरब से पश्चिम की तरफ नॉर्थ फेसिंग प्लॉट की लेंथ 30 फुट आ रही है, तो आप पूरब से पश्चिम चले, पहला 10 फुट निशान बनाया, अगला 10 फुट निशान बनाया और तीसरा 10 फुट ऑटोमेटिक पश्चिम कोने पर ही आएगा। अब यहाँ श्रेष्ठ स्थिति कब रहेगी, उसके पहले मैं बता दूं कि सबसे नेक्स्ट यानी कि सबसे बेकार अमांगलिक अशुभकारी स्थिति Main Gate की कब रहेगी? जब आप पश्चिम से पूरब की तरफ ऐसे गेट पर, ऐसी लेंथ पर चलते हैं, तो जो 10 फुट पश्चिम से पूरब की तरफ चलते हुए बन रहा है, यह उत्तर वायव्य कोण कहलाता है। मैं फिर बता देता हूं कि पश्चिम से पूरब की तरफ जब आप नॉर्थ फेसिंग प्लॉट में चल रहे हैं तो पहला जो 10 फुट है पश्चिम से पूरब की तरफ चलने पर, ये नॉर्थ वेस्ट अर्थात उत्तर पश्चिम या उत्तरी वायव्य कोण कहलाता है। यह सबसे वर्स्ट यानी कि सबसे बेकार स्थिति होती है। आप अंदर चाहे कितना भी vastu बढ़िया से बढ़िया करा ले, यदि आपने यहाँ Main Gate रखा है तो आप हर दृष्टि से, चाहे वो आर्थिक हो, शारीरिक हो, मानसिक हो, आप हर दृष्टि से परेशान ही रहेंगे। इसलिए इस जगह को तो अवॉइड करना है। सेकंड भाग, उसके बाद जो 10 फुट इधर छूट गया पश्चिम की तरफ, 10 फुट पूरब की तरफ छूट दो, तो ये होता है एग्जैक्ट नॉर्थ की तरफ, एग्जैक्ट नॉर्थ होता है ये। ये जो 10 फुट का है ये सेकंड प्रायोरिटी पर आता है। उत्तम में सेकंड प्रायोरिटी के ऊपर आता है कि हम चाहते हैं कि किसी का सामने मकान या आ, कोई भी द्वार मिल रहा है और हम वहां चाहते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में सेकंड विकल्प आपके पास में, सेकंड ऑप्शन शुभता का रहता है, आप इसमें द्वार रख सकते, लेकिन ये सेकंड ऑप्शन है। अब हुआ यह कि फर्स्ट ऑप्शन कौन सा होगा? फर्स्ट ऑप्शन जब आप पूरब से पश्चिम की तरफ चल रहे और पहले 10 फुट का निशान आपने लगाया, जिसे हम उत्तर ईशान कोण, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर कहते हैं, इसमें ही आप Main Gate का निर्माण करवाए। यही सर्वश्रेष्ठ स्थिति होती है, मांगलिक स्थिति होती है और आपके हर कार्य शुभ हो गए, बशर्ते आपने भीतर जो मकान बनवाया है उसमें भी vastu का पूरा पूरा ध्यान रखा है। जय श्री कृष्ण।